यह आगाश्वाणी है। रविवासरिय अखिल भारतिय संगीद सभा में हम आपका स्वागत करते हैं। आज प्रस्तुद है उस्मान खान का सितारवादन। सन 1940 में जनमें उस्मान खान धारवाड के सितार रत्न उस्ताद रहमत खान के पोते है। उस्मान खान को उनके पिता उस्ताद अब्दूल करीम खान ने सितारवादन की शिक्षा दी, जो करनाटक विश्व विद्याले धारवाड में वाद्य संगीत विभाग के प्रमूख थे। इस समरिध विरासत को उस्मान खान ने पचास वर्षों के कठोर दैनिक अभ्यास से निखा रहा। मीत भाषी उस्मान खान के वादन में गायकी और तंत अंग का उचित मिश्रण है। उनके प्रदर्शनों की सुची में जीवन शक्ती और असीम उर्जा का संयोजन है। उनका वादन उनकी शैलिगत कौशल का प्रदर्शन करता है। केवल पारंपारिक प्रदर्शन के लिए स्वयम को प्रतिबंधित न करते हुए उन्होंने 20 खंड का और्केस्ट्रा पेश किया, जिसमें पूर्व और पश्चमी संगीत के स्रजन कार्य को पेश किया। उस्मान खान ने देश विदेशों के कई प्रख्यात समारों में सितारवादन प्रस्तूत किया है। एक गुरू के रूप में उन्होंने कई भारतिय तथा विदेशी चातरों को संगीत शिक्षा दी है। उस्मान खान को कई प्रदिश्रित पूरसकारों से सम्मानित किया गया है। आज की करिक्रम का आरंभ उस्मान खान राग यमन से कर रहे हैं। इसमें आलाव ततपश्चात मध्धलय गद रुद्र ताल में निबद है। तथा दुरूत गद एक ताल में निबद है। उन्ह Tonight, we present Sitar Recital by Usman Khan Born in 1940, Usman Khan is a grandson of Sitar Ratna, Ustad Raimath Khan of Dharmad. Usman Khan was initiated into Sitar playing by his father, Ustad Abdul Karim Khan, who headed Faculty of Instrumental Music at Karnatak University. The rich heritage has found expression in the Sitar Recital of Usman Khan, which is based on 50 years' rigorous daily riyas. His Sitar Recital is a blending of Gayaki and Tantang with sense of sur, reach, deep alaab and controlled lyricism. Ever since he gave his first public performance at the age of nine, Usman Khan's repertor is dispatched with flawless combination of fineness and vitality, beauty of tone and boundless energy. Not restricting himself to traditional performance, Usman Khan presented a 20-piece orchestra exploring the act of musical creation with blending of musical tradition and instrument of the East and West. Usman Khan has performed in almost all major music centres and music festivals in India and abroad. During the last decade, Usman Khan has emerged as a gifted Sitar teacher attracting students around the globe. Tonight, he begins his Sitar recital with Raag Yaman, in which he plays alaab, Madhalaya Gath set to Rudra Tal and Dhrudh Gath set to Ek Tal. He is accompanied on tabla by Bharat Kamath. He plays alaab, Madhalaya Gath, in which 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 he plays alaab. कर दो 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 कर कर दो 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 तो कर दो कर दो कर दो किल युमिए मुआ और ऑगिकष कर दो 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 दो कर दो कर दो दो कर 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 कर दो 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 दो कर। कर दो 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 का दो कि दो हर्टा कर दो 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 कर कर दो कर दो ये था राग यमन अपने सितारवादन को जारी रखते हुए उस्मान खान अब प्रस्तूत कर रहे हैं राग भूपेश्री इसमें आलाब उसके बाद मध्यले रूपक ताल में निभद गत तथा दुरूत गत तीन ताल में प्रस्तूत हैं That was राग यमन. Continuing his sita recital, उस्मान खान अब प्रस्तूत राग भूपेश्री इन विच प्रस्तूत हैं रूपक ताल मध्यले गत तू रूपक ताल में दृत गत तू तीन ताल कर दूपक ताल में प्रस्तूत हैं कि मतना सब्साइब रूपक तबूपक ताल वें न तो क्या खुपक ताल कर दो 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 कर कर दो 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 करदा तो कर दो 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 कर कर दो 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 कर के दो कर। कर दो झाल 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 झाल